संघमित्रा मौर्य भारतीय जनता पार्टी का साथ छोड़ती नजर आ सकती हैं। जी हाँ, ये कहना हमारा नहीं है, ये तमाम वो दावे हैं जो लगातार लगाए जा रहे हैं, क्योंकि संघमित्रा मौर्य का नाम अब चर्चाओं में है जब से भारतीय जनता पार्टी ने संघमित्रा मौर्य का बदायूं की सीट से टिकट काटा है। संघमित्रा मौर्य क्या आने वाले समय में पार्टी का साथ छोड़ती नजर आएंगी, bjp का साथ छोड़ती नजर आएंगी या नहीं, ये तमाम वो सवाल हैं, तमाम अटकलें हैं जो इन सवालों से जुड़े और संघमित्रा मौर्य से जुड़े लगातार लगाई जा रही हैं। आपको बता दें, अगर संघमित्रा मौर्य पार्टी का साथ छोड़ती आने वाले समय में नजर आएंगी तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को तो बड़ा झटका लगेगा ही, लेकिन बदायूं की सीट पर जो bjp अपना एक समीकरण बनाए बैठे हैं वो समीकरण भी भारतीय जनता पार्टी के हाथों से रेत की तरह फिसल जाएगा। आपको बता दें, संघमित्रा मौर्य swami prasad maurya की बेटी हैं और swami prasad maurya का भी जिनकी भी जो स्थिति है वो इस बार बद से बदतर नजर आ रही है। उत्तर प्रदेश में दलितों के मुख्य चेहरे स्वामी मौर्य कहीं ना कहीं कहलाए जाते हैं, लेकिन वही मुख्य चेहरे swami prasad maurya अब जीत नहीं दर्ज कर पाए हैं, गठबंधन के लिए रास्ता ढूंढ रहे हैं। इसी बीच कयास अब लगाए जा रहे हैं कि संघमित्रा मौर्य आज़ाद के साथ शामिल हो सकती हैं। जी हाँ, संघमित्रा मौर्य चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी में शामिल हो सकती हैं, क्योंकि चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी का जनाधार अभी मजबूत होना शुरू ही हुआ है। नगीना सीट पर आज़ाद की जीत दर्ज होने के बाद, बहुमत का आंकड़ा पार करने के बाद अब चंद्रशेखर आज़ाद सुर्खियों में आ चुके हैं। चंद्रशेखर आज़ाद की पार्टी जो है वो अब हर एक राज्य में, हर एक राज्य के क्षेत्र में अपने प्रत्याशियों को उतारते नजर आ सकती हैं। अगर चुनाव हर राज्य में लड़ते चंद्रशेखर आज़ाद नजर आएंगे तो कहीं ना कहीं आज़ाद की रणनीतियों के तहत संघमित्रा मौर्य पार्टी में शामिल होती भी नजर आ सकती हैं। भारतीय जनता पार्टी पर संघमित्रा मौर्य का जो भरोसा है bjp से उठ गया है और अब संघमित्रा मौर्य अपने पिता swami prasad maurya के संग आने वाले समय में कोई बेहतरीन चुनावी दाव चलती नजर आएंगी। swami prasad maurya किसके साथ गठबंधन करेंगे इस पर तो अभी तक कोई भी औपचारिक मोहर नहीं लगती नजर आई है और कयासों का दौर अब संघमित्रा मौर्य पर भी चला जा रहा है कि क्या संघमित्रा मौर्य किसी अन्य पार्टी के साथ गठबंधन करेंगी या नहीं। हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।